नमस्कार दोस्तों, Vyanjan Bhartiya की इस कड़ी में मैं Swapnil Verma आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
हमारे आज की रेसिपी है चुकंदर की पूड़ी, यानी कि Beetroot Poori. चुकंदर की पूड़ी बनाने के लिए हमने एक चुकंदर लिया है। चुकंदर को ऊपर से पील कर लिया है, उसका छिलका उतार लिया है और उसके ऐसे छोटे टुकड़े काट लिए हैं। अब इन चुकंदर के टुकड़ों को हम एक सॉस पैन में डालेंगे और इसमें डेढ़ गिलास हम पानी डालेंगे। इसे कुकर में भी उबाला जा सकता है। उस केस में आप इसमें थोड़ा पानी कम डालें, एक गिलास से थोड़ा कम, और एक सीटी दे दें तो उससे काम जल्दी हो जाएगा। और इस तरह से अगर सॉस पैन में इसे उबालेंगे तो हमको लगभग सात आठ मिनट तक इसे उबालना पड़ेगा, क्योंकि चुकंदर को सॉफ्ट होने में थोड़ा सा वक्त लगता है। तो प्रेफरेबली इसे कुकर में उबाल लीजिए, बस एक सीटी देनी पड़ेगी। हम सॉस पैन में उबाल रहे हैं और इसे ढक के उबालेंगे। सात आठ मिनट हो चुके हैं और पानी काफ़ी उबल चुका है, रिड्यूस भी हो गया है और चुकंदर के टुकड़े भी इसमें सॉफ्ट पड़ चुके हैं। तो अब इसे ठंडा करके हम मिक्सी में पीस लेंगे। गैस की फ्लेम को ऑफ कर देते हैं और इसे ठंडा होने देते हैं। चुकंदर को पानी समेत हमने मिक्सी में पीस लिया है और इसका इस तरह का एक गाढ़ा सा घोल तैयार हो गया है। इसको अब एक स्ट्रेनर की सहायता से हम छान लेंगे। आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया इसमें कलर आया है। और अगर आप चाहें तो इसको बिना छाने भी बना सकते हैं। अगर आपको ऐसा पिसा हुआ चुकंदर, इसके टुकड़े आपको पूड़ी में अच्छे लगते हैं, टेस्ट अच्छा लगता है, तो आप इसे ऐसे भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें फाइबर्स हैं। और अदरवाइज़ आप इसको इस तरह से छान के और इसका जो हमने रस निकाला है, जूस निकाला, उसका इस्तेमाल करें। अब एक परात में हमने दो कप गेहूं का आटा लिया है। आटे को अच्छे से चाल के यूज़ किया है हमने, इसे चाल के ही इस्तेमाल करना चाहिए। अब इस आटे में हम एक तिहाई छोटा चम्मच नमक डालेंगे। आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। और इसमें तीन छोटे चम्मच के करीब डालेंगे कुकिंग ऑयल। जो भी ऑयल आप अपने घर में इस्तेमाल करते हैं उसे ही डाल दीजिए। और इस तरह से आटे में थोड़ा सा तेल डालने से या मोइन डालने से पूड़ियाँ बहुत खस्ता बनती हैं, तो इसलिए हमने थोड़ा सा मोइन डाला है। अब अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब हमने जो चुकंदर का रस निकाला है उसी रस से इस आटे को हम गूंधेंगे। तो थोड़ा-थोड़ा इसमें डालेंगे और आटा गूंधेंगे। और जितना रस हमने बनाया है, वैसे तो ये सफिशिएंट है आटा गूंदने के लिए, लेकिन अगर थोड़ा कम पड़ जाता है तो सादा पानी डाल के आटे की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट किया जा सकता है।
आटा हमने तैयार कर लिया है और जब हम पूड़ी का आटा तैयार करते हैं तो वो न ज़्यादा नरम होना चाहिए, ना ही बहुत ज़्यादा सख्त। तो एक मीडियम कंसिस्टेंसी का डो तैयार करना चाहिए और हमारा ये ऐसा ही डो बनके तैयार हो चुका है। ये आप देख सकते हैं कि बहुत नरम भी नहीं और बहुत सख्त भी नहीं। बहुत सख्त होगा तो पूड़ियाँ फूलेंगी नहीं और क्रैक्स आ जाएंगे और बहुत नरम होंगी तो बेलने में दिक्कत आएगी। तो बस ऐसा ही आटा हमें तैयार करना है। और इसके बाद हम हाथ में थोड़ा सा तेल लेंगे और इसके ऊपर हम हल्की सी कोटिंग लगा देंगे, जिससे कि जब हम इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे तो हमारा आटा सूखेगा नहीं। तो हमने इस तरह से इसके ऊपर एक कोटिंग लगा दी है। अब इसे ढक के लगभग 20 मिनट के लिए हम छोड़ देंगे रेस्ट करने के लिए। अब मैं यह ढक्कन हटा रही हूँ और आटा बहुत अच्छे से फूल चुका है। एक बार फिर से इसको हल्के हाथों से मल लेंगे और उसके बाद हम इसकी पूड़ियाँ तैयार करेंगे। अब एक कढ़ाई में हमने तेल चढ़ा दिया है गर्म होने के लिए और आजकल मार्केट में फ्लैट बॉटम की भी कढ़ाइयाँ आती हैं, लेकिन पूरी तलने के लिए कोशिश करना चाहिए कि इस तरह की राउंड बॉटम की ही कढ़ाई का इस्तेमाल करें। अगर आप फ्लैट बॉटम की कढ़ाई लेंगे तो तेल काफ़ी ज़्यादा मात्रा में रखना पड़ेगा। अब आटे में से हमने बराबर साइज़ की लोइयाँ तोड़ ली हैं और उसके ऐसे पेड़े बना लिए हैं। और पूड़ी के लिए जब लोइयाँ तोड़ते हैं या पेड़े बनाते हैं तो बहुत बड़े-बड़े ना बनाएं, क्योंकि पूड़ियाँ जो हैं वो बहुत बड़ी नहीं होती हैं। अ, करीब 4-5 इंच से ज़्यादा उसकी डायमीटर नहीं होता है, तो उस हिसाब से छोटी-छोटी लोइयाँ तोड़ लें। अब बाकी के पेड़े मैं हटा देती हूँ और एक पेड़े को लेकर इससे हम पूड़ी बनाना शुरू करेंगे। पूड़ी को बेलते वक्त इसमें सूखा आटा यानी कि परथन नहीं लगाना चाहिए, क्योंकि अगर हम परथन लगाकर पूड़ियों को बेलते हैं तो उसमें जो सूखा आटा होता है जब हम कढ़ाई में डालते हैं पूड़ी को तो तेल में जाके जल जाता है, तो तेल ख़राब हो जाता है, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे तो पूड़ियाँ ऐसे ही आसानी से बेल जाती हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो जो कढ़ाई में हमने तेल लिया है उसी में से कुछ ड्रॉप तेल आप अपने चकले पे डाल सकते हैं और इस तरह से थोड़ा सा इसमें हम तेल का हाथ लगा सकते हैं और इसकी मदद से पूड़ियों को आसानी से बेला जा सकता है। बस अब हम इसको धीरे-धीरे हल्के प्रेशर के साथ बेलेंगे और पूड़ियों को सभी तरफ से एक समान बेलना चाहिए, कहीं से मोटी कहीं से पतली ऐसे नहीं होनी चाहिए। बस एक समान सभी तरफ से प्रेशर डालें और एक समान मोटाई का बेलें और पूरी को बहुत पतला भी ना बेलें। अगर बहुत पतली पूरी बेलेंगे तो अच्छे से फूलेगी नहीं, तो थोड़ा सा इसे मोटा रखें। तो इस तरह से बस इसको गोल करते चलें, हो गई एक पूरी तैयार। अब हम चेक कर लेते हैं कि तेल हमारा गर्म हो चुका है कि नहीं।
एक छोटा सा पोर्शन हम आटे का इसमें डाल के देखेंगे। अगर आटा उठ के ऊपर आ जाए तो इसका मतलब तेल गर्म है, लेकिन अभी ये ऊपर नहीं आ रहा है, तली में बैठ गया है, तो हमें थोड़ा सा वेट और करना होगा। आप देख सकते हैं कि ये ऊपर उठ के आ चुका है, इसका मतलब तेल तैयार हो गया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं और पूड़ियाँ डालना शुरू करेंगे। एक पूड़ी मैंने इसमें डाल दी और जब तक ये पूड़ी फ्राई हो रही है हम दूसरी पूड़ी भी बेल के तैयार रखेंगे। वैसे एक साथ जब पूड़ियाँ तलते हैं तीन चार आप पूड़ियाँ डाल सकते हैं, लेकिन मैं सिखाने के लिए अभी एक ही पूड़ी आपको दिखा रही हूँ डाल के, वरना हम कम से कम तीन से चार पूड़ियाँ डालते हैं। पूड़ी आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से फूल गई है। पलट दिया मैंने और ये पूड़ी फ्राई हो चुकी है। इसे मैं निकाल लेती हूँ और ऐसे ही बाकी की पूड़ियाँ भी फ्राई कर लेती हूँ। गर्मा गर्म स्वादिष्ट, देखने में बहुत सुंदर, बहुत ही सॉफ्ट और बहुत ही खस्ता चुकंदर की पूड़ियाँ बिल्कुल तैयार हैं।
दोस्तों, आपने हमारा आज का व्यंजन देखा होगा और उम्मीद करती हूँ कि आपको पसंद आया होगा। अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आ रही हैं तो आप हमारे चैनल Vyanjan Bhartiya को लाइक करें, शेयर करें और इसे सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब का बटन दबाते वक्त बेल आइकन को भी ज़रूर हिट करें, जिससे कि हमारी सभी रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। अगली कड़ी में एक नए व्यंजन के साथ फिर से मुलाकात होगी। नमस्कार।